लोटस आयर्वेदा इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूँ उत्पल चौध जी आज हम बाग करेंगे इंटरनेशनल करेड़ लाल पीली या सफेद जाने सेहत के लिए कौन सी गाजर होती है सबसे ज़्यादा पाइदेड़ हर साल चार अप्लेयर को बिश्व गाजर दिवस के तौर पर मनाया जाता है जंक और प्रॉसेट फूट के जमाने में गाजर दिवस के मनाने का मुख मक्सद लोगों को इस सबजी के बारे में फाइदों से रूबरू करना है इस दिन को मनाने की सुर्वात दो हजार तीन में हुई थी सब चपहले गाजर दिवस को मनाने की सुर्वात फ्रांस और स्वीडेंस से हुई इसके बाद भारत रूज इटली समय कई देशों में विश्व गाजर दिवस मनाया जाने लगा गाजर एक रूट बेजी टेविल है जिससे सलात सब्जी हल्वा और कई तरह की मिठाई बना करके खाने में इस्तेमाल किया जाता है जब आप गाजर की आती है तो आप जानने की कोशिश करेंगी कौन सा रंग का गाजर सिहत के लिए ज़्यादा फाइदे बन होता है भारत में कितनी तरह की गाजर पाई जाती है सबसे पहले यह जानेंगे कि हम इंडिया में रहते हैं तो इंडिया में हमारी गाजर कौन कौन सी कलर की मिलती है वो जानना आपके लिए जरूरी है भारत में मुक्तोर पर पीली, लाल, परपल और काली गाजर पाई जाती है मुक्क रूप से कहें तो भारत में पांच तरह की गाजर पाई जाती है इसका इस्तिमाल सबजी, सलाद और कई तरह की मिठाईयां बनाने के लिए किया जाता है इस सभी गाजरों में अलग-अलग तरह के पोसक्तत्तों होते हैं जो सरीर और दिमाग को कई तरह से फाइदा पहुचाता है लाल गाजर खाने के फाइदे आम तोर पर भारत में लाल गाजर ही पाई जाती है लाल गाजर में लाइकोपीन नामक एक योगिक होता है इसी योगिक की बज़े से गाजर का रंग लाल होता है लाल गाजर मेटापॉलिजन को बूश्ट करने आखों की रोशनी को तेश करने और हाट से सम्मझेद बिमारियों को रोकने में मददगार होता है मेरा ऐसा मानना है कि उत्तर भारत के ज़्यादतर घरों में लाल गाजर का ही इस्तेमाल किया जाता है परपल गाजर खाने के फाइडे परपल गाजर भारत के लोगों के लिए थोड़ा नया है इसका इस्तिमाल ज्यादा तर सहरी चित्रों में किया जाता है परपल गाजर में मुखरूप से एंथोसाइन नामक का कमबाउंड होता है जो पॉली फेनॉल एंटी ऑक्सिडेंट है परपल गाजर का सेवन करने से सरीर से बिसाक्त पदार्तों को बाहर निकालने के लिए मदद मिलती है साथ ही ये गाजर, ब्रेश्ट, लीवर, इसकिन और कैंसर की कुछिकाओं को भी खत्म करने में मदद करता है हालंकि परपल गाजर का इस्तिमाल सिर्फ सलात के तौर पर ही किया जाता है पीली गाजर खाने के फाइदे हैं गाजर की एक अन किस्मों के बारों में मैं आपको बता रहा हूं पीली गाजर का स्वाद थोड़ा ज़्यादा मिठा होता है इसमें लिव्टीन की पिर्चुर मात्रा पाई जाती है लिव्टीन आखों की सेहत के लिए बहुत पाजेमंद होता है टीवी और मोबाईल इसकीन देखनी के बज़े से जिन लोगों की आखें कमजोर हो गई है उन्हें अपनी रोजाना की डाइट में पीली गाजर को जरूर सामिल करना चाहिए इसके अलाबा पीली गाजर इसकीन को सूरेज की हानिकारक किरनों से भी बचाने में मदबगार होती है काली गाजर खाने के फाइदे है काली गाजर में प्रिचुर मात्रा में फाइबर, पोटेसियम, बिटामिन जैसे कई पोसक तत्तों पाये जाते हैं बर्तमान में काली गाजर की खेटी भारत पाकिस्तान अफगनिस्तान और तुर्की में की जाते हैं काली गाजर में हाई फाइवर होता है फाइवर पाचेंतंत्र को दुरुस्त रखने में मदद करता है साथ ही ये बज़न घटाने में भी मददगार है बिटामिन और पोटेसियम इफ्थ होने की बज़े से काली गाजर को आँखों की सेहत के लिए बहुत ज्यादा फाइदेबन होता है लाल पीली या सफेद कौन सी गाजर होती है ज्यादा फाइदेबन भारत में विभिन्य किस्म की गाजरें पाई जाती है जिनके अपने अपने स्वास्त और लाव है लोग अपनी सेहत और जरुत के हिसाब से गाजर को अपने खान-पान का हिस्सा बना सकते हैं जिन लोगों को डाइबेटीज हार्ट या थायरेड जैसे हेल्ट प्रॉलम है उन खा सकते हैं या नहीं उसके बाद ही खाना चाहिए जिन लोगों को लाल गाजर से इलर्जी है उन्हें भी इसका सेवन करने से पहले अपने डॉक्टर से बात करना चाहिए को यह था हमारा आज का वीडियो आपको करसा लागा हमें जोरू बताएं धन्यवाद